हाँ जी <clears throat> good evening. तो एक लास्ट क्वेश्चन है बिजनेस वैल्यूएशन का, EVA का क्वेश्चन है। हालाँकि क्वेश्चन एग्जाम का अगर आप सजेस्टेड चेक करोगे एग्जाम का क्वेश्चन तो सिमिलर आंसर मिलेगा जो मैंने करवा रखा है, पर आईसीएआई के एसएम के हिसाब से अपडेट में समझा रहा हूँ क्वेश्चन क्या। ये वाला क्वेश्चन था, नॉर्मल क्वेश्चन है EVA का, और टाइम बर्बाद नहीं करूँगा तो बिल्कुल ध्यान से समझना। यहाँ मैं खुश नहीं था कि आईसीएआई ने टैक्स का अमाउंट सेम ले रखा था, आपसे डिस्कशन भी हुआ था एग्जाम में, यही सजेस्टेड में यही था, पर न्यू जो एसएम आया है इन्होंने जो टैक्स है वो 231 नहीं लिया और लेना भी नहीं चाहिए था। उन्होंने टैक्स का रेट निकाला, एक बार हम रेट निकाल ले, दिया हुआ है टैक्स का रेट, चेक कर लो भाई। हाँ सर, टैक्स का रेट दिया 30%। तो इन्होंने क्या किया, बोले हम 800 का 30%, बोले 240 माइनस करेंगे, ठीक है, और बाकी ये 40 तो एडबैक होना है, तो उस हिसाब से नोपेट में चेंज हो जाएगा। It means अंतर क्या आ गया, गलत था 231 आप टैक्स ले रहे हो, वो गलत था, लेना चाहिए था 800 का कितना परसेंट, 30%। वो क्यों, लॉजिक क्या, कॉन्सेप्ट क्या, समझा, समझा चुका हूँ। तो 800 माइनस 240 प्लस 40, तो नोपेट आ रहा है 600। हालाँकि सजेस्टेड से मैच करवाओगे इस क्वेश्चन तो मेरा मैच नहीं होगा, पर न्यू एसएम के हिसाब से आपको यहाँ टैक्स का रेट लेकर माइनस करना। और नोपेट को हम कहाँ लिख देंगे, नोपेट को यहाँ लिख देंगे, तो उसकी वजह से हमारा आंसर चेंज होगा। 1840 into eleven point eight three percentage minus छः, आंसर आ जाएगा 382.328 लाख। ठीक है जी। तो सर इसमें क्या याद रखने वाली, कुछ याद नहीं रखने वाली बात नहीं, ये मैंने कहा था कि इसको रट लेना, अब रटने की जरूरत नहीं है। कॉन्सेप्चुअल है, 800 का 30% माइनस होगा, टैक्स कितना है 30%, that's it, बाकी और कोई प्रॉब्लम नहीं। ठीक है, thank you so much, bye bye. और कुछ करेक्शन नहीं है, जितना था मैंने कर दिया।